Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो आपने BPSC में जो भी एग्जाम्स दिए हैं उसके रिजल्ट्स भी आपको सितंबर में देखने को मिल जाएगा। और आप जानते ही हैं कि BPSC के थ्रू जो भी पास हो जाएंगे आप सभी राज्यकर्मी कहलाएंगे, आपकी सैलरी भी काफ़ी अच्छी होगी। आप में से बहुत से लोग जो हैं एग्जैक्ट जानना चाहते हैं काफ़ी समय से, क्योंकि आपको पता है कि बेसिक वेतन, मूल वेतन तो आपको पता ही था कि आपका पच्चीस हज़ार के आसपास है प्राथमिक, बट वन टू फाइव चाहे सिक्स टू एट अभी उसकी वैकेंसीज आने वाली है सितंबर के लास्ट में, नौ से दस हो गया, ग्यारह से बारह, मतलब कि अगर आप stet जो एग्जाम अभी आपका होने वाला है ना, अगर आप वो पास कर जाते हैं, आने वाले समय में आप जो भर्ती परीक्षाएं होंगी आप उसमें बैठेंगे तो कितनी सैलरी आपकी होगी। क्योंकि देखो एक बार कहीं ना कहीं सैलरी से हमें मोटिवेशन मिलता है, क्योंकि आप किसी भी जॉब की तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम्स की, एट the end तो आप यही सोचेंगे ना कि आपकी ग्रोथ अच्छी हो, आपकी इनकम अच्छी हो, फिर मोटिवेशन भी आता है कि सैलरी अच्छी होगी तो हम बहुत सारी चीज़ें उसमें कर पाएंगे। ठीक है, तो उसी पर मैंने ये वीडियो बनाया है, पूरी वीडियो आप देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। Then आपको मोटिवेशन भी मिलेगा कि आप जो है इससे भी हायर का अगर आप तैयारी करते हैं तो सैलरी उसमें आपका इंक्रीज होगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें मैं बेसिकली बताने वाली हूँ बिहार का प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, मतलब वन टू फाइव हो गया, सिक्स टू एट हो गया, नौ से दस हो गया, ग्यारह से बारह हो गया, कितनी आपको सैलरी मिलने वाली है। ठीक है, क्योंकि ज्वाइनिंग के प्रोसेस भी इनका बहुत फास्ट होने वाला है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहले देखिए, पहली से बारहवीं तक के आपको पता ही है कि 1.78 लाख शिक्षकों की होगी नियुक्ति। ठीक है, और BPSC से भर्ती होने वाले शिक्षकों का वेतन मान जो है वो तय हो चुका है। क्या है वेतन मान, यहाँ पर आप देखिए। सबसे पहले देखिए, BPSC से नियुक्त होने वाले शिक्षकों का वेतन तय हो गया है। राज्य सरकार कक्षा एक से बारहवीं तक 1.78 लाख छब्बीस शिक्षकों की नियुक्ति करने जा रही है। हाँ, हालांकि ये भी है कि पूरे जो है पद वो नहीं भर पाएंगे। प्रशासी पदवर्ग समिति के उच्च स्तरीय बैठक में चार श्रेणी में शिक्षकों के मूल वेतन पर मुहर लग गई है। अभी तक आपने देखा होगा कि आपको मूल वेतन पता था, बट कितना एग्जैक्ट, मतलब कि कितना आपके जो है अकाउंट में ट्रांसफर होगा, ये किसी को नहीं समझ में आ रहा था। एक बार मैंने बताया भी है और एग्जैक्ट जो मैंने बताया है उसी से मिलता जुलता ये सैलरी है। ठीक है, और राजकर्मी के रूप में, क्योंकि आप राजकर्मी कहलाएंगे, और इससे एक चीज और आपको सीखने की सीखने को मिलेगा कि जिनका भी नंबर कम है ना, एक बार पढ़ाई में लग जाओ, अगर आप सच में चाहते होगे कि इतनी अच्छी सैलरी हर महीने आपको मिले तो। ठीक है, राजकर्मी के रूप में नियुक्त होने वाले इन नए शिक्षकों का प्रारंभिक मूल वेतन पच्चीस हजार से बत्तीस हजार तक तय किया गया है। मतलब पच्चीस से लेके बत्तीस हजार तक आपका मूल में जो है वेतन है वो तय कर दिया गया है। बैठक में मुख्य सचिव आमिर सुबहानी, विकास आयुक्त, ये सभी लोग बैठे हुए थे। इन्होंने ही सब कुछ डिसाइड किया कि कैसे कितनी सैलरी होगी, अलाउंस कितने होंगे, डीए, एचआरए, सब कुछ। ठीक है, तो ये सब लोग शामिल थे। अब नए वेतन निर्धारण से राज्य सरकार को सालाना एक सौ छह अरब तेईस करोड़ पैंतालीस लाख इकतीस हजार नौ सौ बीस रुपए का भार पड़ेगा। ऑब्वियस सी बात है, जब इतने शिक्षक को करेंगे तो सैलरी तो आपको देनी ही पड़ेगी। इसमें वर्ग एक से आठ तक के शिक्षकों का वेतन पर सालाना छियालीस अरब उनतीस करोड़ तेईस लाख सात हजार एक सौ बीस रुपए, जबकि नौ से दस तक के शिक्षकों का उनसठ अरब चौरानवे करोड़ बाईस लाख एंड ट्वेंटी फोर थाउजेंड आठ सौ रुपए का खर्च आएगा, मतलब इतना कुल मिलाकर है। और यहाँ पर देखिए, बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई सेवा शर्त नियमावली 2023 के आलोक में एक से पाँच तक के अध्यापक के लिए शिक्षकों के मूल कोटि के पचासी हजार चार सौ सैंतालीस पद एवं छह से आठ के अध्यापन के लिए सत्रह सौ पैंतालीस पद सृजित किए गए हैं। ठीक है, कक्षा ग्यारह से बारह के अध्यापन के लिए शिक्षा विभाग के नियंत्रणाधीन विद्यालय अध्यापक के लिए संतावन हजार छह सौ अठारह पद और नौ से दस के लिए तैंतीस हजार एक सौ छिया, एक सौ छियासी पद सृजित किए गए हैं। ठीक है, और आपको पता है कि अभी सिपाहियों की भी बहाली जल्द होने वाली है, तो जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं अच्छे से करिएगा। देखो वेतनमान की गणना पहले बता देती हूँ कैसे होगा। सबसे पहले देखो शिक्षकों को मूल वेतन पर आपको क्या क्या मिलेगा वही सब कुछ जोड़ के बनता है। ठीक है, देखो आपका डीए मिलेगा, आवास भत्ता, ठीक है, मेडिकल भत्ता भी अलग से मिलेगा। डीए फोर्टी टू फीसदी, जबकि डीए आपको फोर्टी टू फीसदी मिलेगी, जबकि आवासीय भत्ता जो है मतलब रहने का अलग अलग श्रेणी के स्थानों के लिए। अब जैसे कि श्रेणी मतलब श्रेणी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस प्लेस में रह रहे हो, उसके अकॉर्डिंग आपको आवास भत्ता मिलेगा, मतलब चार से सोलह फीसदी है। मेडिकल भत्ता आपको एक हज़ार, मतलब एक हज़ार रुपये जो है आपको मेडिकल भत्ता मिलेगा। ठीक है, इन सभी को जोड़ करके जो राशि होगी उसमें से अठारह सौ रुपये कर्मचारी भविष्य निधि में जो आपका ईपीएफ होता है ना, तो ईपीएफ आपका अठारह सौ कटेगा। ठीक है, इसके बाद से जो राशि बचेगी वही आपको हर महीने मिलेगा। तो ऐसे आपके वेतन की गणना होने वाली है। तो देख लेते हैं एक बार। और याद रखना है डीए और एचआरए के आधार पर वेतन कम अधिक, ये तो सभी को पता है, लोकेशन के ऊपर डिपेंड करता है, उसी के ऊपर आपका डीए एचआरए कहीं पर कम हो जाता है, कहीं पर अधिक होता है। तो यहाँ पर मूल वेतन देख लेते हैं सबसे पहले पच्चीस हजार से बत्तीस हजार रुपए तक। देखिए यहाँ पर अध्यापक एक से पाँच, छह से आठ, नौ से दस, ग्यारह से बारह, एक से पाँच पद आपको पता ही है, मूल वेतन आपका पच्चीस हजार है। यहाँ पर न्यूनतम मतलब अगर मिनिमम की बात किया जाए तो पैंतीस हजार सात सौ और अधिकतम की बात किया जाए तो अड़तीस हजार सात सौ। जैसा कि पहले ही बता दिया गया है, डी और एचआरए के ऊपर डिपेंड करता है सैलरी। तो अगर आप प्राथमिक में शिक्षक बन जाते हैं ना, तो न्यूनतम आपका पैंतीस हजार सात सौ और अधिकतम आपका मैक्सिमम अड़तीस हजार सात सौ। अगर आप छः से आठ में शिक्षक बन, शिक्षक बनते हैं तो चालीस हजार तो आपकी मिनिमम होगी और तैंतालीस हजार नौ सौ बीस आपकी अधिकतम होगी। नौ से दस में अगर आप बनते हैं तो चौवालीस हजार चार सौ साठ आपकी मिनिमम है और अधिकतम आपकी अड़तालीस हजार तीन सौ छाछठ, जो कि काफ़ी अच्छी सैलरी है। और ग्यारह से बारह में तो उससे भी ज़्यादा है, पैंतालीस हजार नौ सौ बीस मिनिमम है और फोर्टी नाइन मतलब पचास हजार के आसपास अधिकतम वेतन मिलेगा। ठीक है, अब इसमें आप यहाँ पर देखिए आवास भत्ता में चार से सोलह परसेंट मिलेगा। ठीक है, इसका भी आपको ध्यान रखना है। और फोर परसेंट आचार्य पर वेतन का हिसाब होगा। फॉर एग्जाम्पल वन टू फाइव का देख लीजिए, पच्चीस हजार आपका बेसिक मतलब मूल वेतन है, डीए आपका हो गया इतना, ठीक है, एचआरए आपका एक हज़ार हो गया, मेडिकल एक हज़ार मिलेगा ही, तो कुल वेतन आपके हो गए सैंतीस हज़ार पाँच सौ। अब इसमें से आपका ईपीएफ भी कटेगा अठारह सौ, तो मासिक वेतन आपका कितना हो गया पैंतीस हज़ार सात सौ। तो पैंतीस हज़ार सात सौ आपके अकाउंट में हर महीने ट्रांसफर हो जाएगा।
सिक्स टू एट का देख लेते हैं, मूल वेतन है आपका अट्ठाईस हजार, डीए आपका हो गया ग्यारह हजार सात सौ साठ, एचआरए आपका एक हज़ार एक सौ बीस, मेडिकल तो सब में सेम ही है ना एक हज़ार, ठीक है। और कुल वेतन आपका इकतालीस हज़ार आठ के आसपास बनेगा, बट ईपीएफ इसमें से काट देंगे अठारह सौ, तो आपका चालीस हज़ार के आसपास बन जाएगा। तो चालीस हज़ार सैलरी आपको मिलेगी। तो आप देख सकते हो डिफरेंस भी है। और नौ से दस में आपका इकतीस हज़ार मूल वेतन है, डीए आपका इतना है, ठीक है, एचआरए आपका बारह सौ चालीस है, मेडिकल एक हज़ार और कुल वेतन छियालीस हज़ार दो सौ साठ, ईपीएफ सब में अठारह सौ ही कटेगा, माइनस हो जाएगा, तो चौवालीस हज़ार चार सौ साठ। ये आप नौ से दस, मान लीजिए आपका stet पेपर वन क्लियर हो जाता है और आप जो है शिक्षक बन जाते हैं, तो हर महीने आपको चौवालीस हज़ार चार सौ साठ, बहुत अच्छी सैलरी है आपके लिए, बहुत ही अच्छी सैलरी है, लेकिन इसके लिए मेहनत भी बहुत करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी से लग जाओ। और ग्यारह से बारह में आप देखिए, यहाँ पर देखिए मूल वेतन बत्तीस हजार है, डीए आपका तेरह हजार चार सौ चालीस है, एचआरए आपका बारह सौ अस्सी है, मेडिकल आपका एक हजार है और कुल वेतन सैंतालीस हजार सात सौ बीस, जिसमें से अट्ठारह सौ ईपीएफ आपका हर महीने एक हजार आठ सौ कटेगा। तो टोटल आपका ग्यारह से बारह में पैंतालीस हजार नौ सौ बीस इतनी सैलरी आपको मिलने वाली है, ठीक है। अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे कि प्राथमिक की तो सैलरी बहुत कम है, तो देखिए वन टू फाइव की तो सैलरी कम ही रहेगी। हाँ ये भी है कि जैसे कि अलग-अलग स्टेट में डिपेंड करता है। अब यहाँ पर आपको पैंतीस हज़ार, ऐसा नहीं है कि आपको प्राथमिक में पैंतालीस हज़ार मिल जाए, क्योंकि बहुत से लोग बोल रहे थे कि प्राथमिक में पैंतालीस हज़ार, जी नहीं, इसका जो ये आपकी सैलरी है ना, इसका गणना किससे होता है, मूल वेतन से। अगर आपका मूल वेतन पच्चीस हज़ार है तो सैलरी आपको पचास हज़ार थोड़ी ना मिल सकती है, तो मूल वेतन पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो मूल वेतन आपका पच्चीस हज़ार है तो मिनिमम सैलरी आपको पैंतीस हज़ार ही मिलेगी। हाँ ये भी है कि मान लो अगर आप पटना में जॉब कर रहे हैं तो आपको अड़तीस हज़ार सात सौ मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे जो है H R A D A वगैरह ज़्यादा देना होगा, ठीक है। तो ये इस पर डिपेंड करता है। तो बेसिकली ये सैलरी मैंने आपको बता दी है, इसकी गणना कैसे होती है सारी चीज़ें, और ये रहा आपके सामने सैलरी, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इन्फॉर्मेशन आपको देना था, बाकी कोई भी डाउट हो कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.